लगातार बड़ी खबरे देखने को मिल रही है। लगातार बड़ी खबरे देखने को मिल रही है। लगातार बड़ी खबरे देखने को मिल रही है। ग्लोबल टाइम्स ने कहा कि चीन ने अपने हत्यारों के जखीरे में टाइफ 15 टाइंक, Z20 हलिकॉप्टर और GJ2 ड्रोन शामिल किये हैं। जो से पहाडों और उचाए वाले लाकों में युद्धि के दौरान बढ़त दिलाएंगे। टाइ 15 टाइंक को पिछले साल ही से नामे शामिल किया किया है। चीनी विशलेशिकों ने दावा किया कि तिबबत के पहाडों में यहलका टाइंक बहुत आसानी से काम करेगा। जबकि बड़े टाइंकों को जाने में दिक्कत होगी। यह टाइंक किसी भी अन्य टाइंक को पीछे छोड़ देगा। बियले ने अत्याधुनिक PCL 181 टोप टैनात की है। 25 तंकिस टोप को कहीं भी बेहद आसानी से ले जाया जा सकता है। हलकी होने की वज़ा से यह बेहद आसानी से पहाडों में घातक हमले कर सकती है। यह पूरी तरह स्वचालित और अर्थ स्वचालित है। इन दोनों को ही चीन ने जन्वरी में ही तिबबत के पठारों पर तैनात कर रखा है। उन्होंने बताया कि चीनी सेना ने तिबबत में भारतीय सीमा पर मुल्टिपल रॉकेट लॉंचर सिस्टम तैनात किया है। यह रॉकेट लॉंचर 370 mm के रॉकेट दागनी में सक्षम हाथ्यारों की धौंस दिखा रहा चीन से लैस जी जे टू ड्रोन निग्रानी विमान को तिबबत में तैनात कर रखा है। इसे पूरे तिबबत में निग्रानी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। चीन दाभा किया कि इन हत्यारों के बल पर चीनी सेना उंचाई वाले लाखे में किसी भी तरहा के हमले का जवाब देनी में सक्षम है। बता दे कि लद्डाक में चीन अपने सदा बहार दोस्त पाकिस्तान की तरह चाल बाजी की है। तस्वीरों के हवाले से सरकारी सूत्रों ने बताया कि चीनी स्यानिक भारती असेना के पेट्रोलिंग वाले लाकों में पोजीशन ले चुके हैं और कुछ रणीतिक द्रेश्टी से एहम शेत्र में भी आ गये हैं। और ये कोर्ड नॉर्धन कमांड में आती है। चौधवी कोर का हैटकौटर लेह में हैं जहां नॉर्धन आर्मी कमांडर गए हैं। लेफटनल जर्नल वाई के जोशी पहले चौधवी कोर के कमांडर भी रह चुके हैं। इस्टनल अद्दाक में चल रहे तनाव के बीच आर्मी कमांडर का ये दोरा एहम माना जा रहा है। मंगलवार को भारत चीन के बीच तनाव खत्म करने के लिए हाइस्ट कमांडर लेवल की मीटिंग भी हुई। जिसका कोई नतीजा नहीं निकल पाया। हाला की कई मुद्दों पर चर्चा जरूर हुई। एलेसी पर तराफ दोर करने के लिए पोटोकॉल के मताबिक लोकल कमांडर डेलिगेशन लेवल और हाइस्ट कमांडर रस्तर की मीटिंग होती है। पहले मसली को लेकर लोकल कमांडर डेलिगेशन लेवल मीटिंग होती है। और दोनों तरफ के सैनिक टटे हुए है। युद्धि के लिए अन्फिट हैं 20% चीनी सैनिक। चीन की सरकारी समाचार पत्र ने दावा किया है क्योंके सैनिक भारत की किसी भी हमने का जवाब देने के लिए तयार है। लेकिन चीनी सेना की एक रिपोर्ट ने चीनी मीडिया के दावे की पोल खोल कर रखती है। चीन की पिपल्स लिबरेशन आर्मी ने स्विकार किया है कि उसके 20% सैनिक जंग के लिए अन्फिट हैं और मास्टर बेट करते हैं। चीनी सेना की रिपोर्ट में कहा गया है कि 20% सैनिको का वजण जरूरत से ज्यादा है और वे युद्ध के लिए अन्फिट हैं। PLA ने अपने सैनिकों से ज्यादा वीडियो गेम नहीं खेलने, स्मार्टफुन का इस्तिमाल कम से कम करने और मास्टर बेट कम करने के लिए कहा था पीले ने अपने सैनिकों की बुरी आदतों को देख मजबूरन अपने मुखपत पेपल्स लिबरेशन डेली में इनसे धानतों को प्रकाशित किया था हालात यहां तक थे कि एक शोहर में 57 पीस्ती सैनिक टेस्ट में फेल हो गये थे चीनी सेना ने कहा कि 8 प्रतिशत सैनिकों के स्क्रोटम में एक वीन काफी लंबी है उसने दावा किया कि यह ज़्यादा बैटने की वज़ा से होता है पीले ने कहा कि यह लंबे समय तक कंप्यूटर गेम खेलने बहुत ज़्यादा मास्टर भेट करने और अभ्यास कम करने की वज़ा से भी हुआ है चीनी सेना के टेस्ट में 25 पीस्ती सैनिकों के अनफिट होने के पीछे अत्यधिक शराब पीना भी शामिल है इसके लाबा कई सैनिक खराब डाइट की वज़ा से भी अनफिट साबित हुए हैं चीनी सेना ने कहा कि 46 पीस्ती सैनिक विजन टेस्ट में फेल हुए ये लोग अपने फोन पर चिपके रहते हैं बहुत ज्यादा स्क्रीन देखने से उनकी नजर कमजोर पड़ गई है पीले ने कहा कि सैनिक बहुत ज्यादा जंग फूड खाते हैं और इसकी वज़ा से टेस्ट में फेल हुए गंदा पानी पीने की वज़ा से उन्हें साइनिस की भी दिक्कत है